आगे बढ़ेंगे बड़ी ख़बर के साथ कांथपूर से इस वक्त हमारे पास है महिला पर हिवक ने एसिद अटाक करती आये जी हम युवक ने महिला पर एसिद अटाक किया है जखमी हालत में महिला को अस्पताल में भ्ति कराये गया है हमले के कारणों का अब तक खुलासा नहीं हुपाया है कानपूर आउटर के बिधनूत तुलसिया पुर्वा गाउं की खतना है बड़ी ख़बर एसिड अटाक एक महिला पर एक युवक के द्वारा महिला जख्मी स्को अस्पिटलाइस करा गया है कारण क्या था इस अचिड अटाक के पीछे इस युवक के अचिड अटाक के पीछे यह वितक साप नहीं मामला कानपूर आउटर के बिधनूत तुलसिया तुर्वा गाउं का है गंबीर हालत में महिला उसको उस्पिटलाइस कराए गया अज़े अटाइक का मामला है कानपुर से युवक ने अटाइक किया एक बहिला पर गंभीर हालत में महिला उसको उस्पताल में बंती करा गया कारण क्या था ये साप नहीं तेकिन बहुत तंगी है वसंते निखेश मामला कानपुर आउट रहा वे दमोर तूसी प्रिया गाउ एसिट अटैक का मामला है कारण क्या लहाँ जो साथ नहीं है रतीश त्रुवेदी फोन लाइन पर हमारे साथ कानपूर से जोड़े हुए इस पर रतीश क्या है पूरा मामला कुछ साफ हुआ जब मल्चले को मना किया पीछा करने के लिए उसके बाद नहीं मानते हुए उसने एसिट अटेप किया है जिससे काफी ज़दा चेहरा जुलब किया है जंबी रूप में महिला को अस्टान भाती करा गया है तोलिस में मामले का पूरी तरीके से संग्यान दे लिया है लेकिन जो व्यक्ति है जो युवख है वो फिलाल अभी नहीं पकड़ा गया है धन्यवाद आपके रतीश आप बतारें कि जो युवख है जो हमलावर था वो अभी तक पकड़ा नहीं जा सका है